नमस्कार, मैं ललित सोनी, Drishti PCS की Editorial Analysis श्रृंखला में आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते होंगे कि हमने कल 15 अगस्त को 77th independence day सेलिब्रेट किया और इसी ओकेजन पे भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले से भारत की जनता को संबोधित किया। आज का जो एडिटोरियल है, हम लोग इसी टॉपिक पे बात करेंगे कि प्रधानमंत्री की स्पीच में क्या-क्या की Take Aways हैं। आज के एडिटोरियल का टॉपिक जो है Indian Express newspaper से लिया गया, जिसका टाइटल है अ लॉन्ग व्यू फाइंडर। तो बेसिकली कैसे प्रधानमंत्री भारत के लिए एक विजन रखते हैं, हम उसके बारे में बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आज आपके लिए ये अंतिम दिन है इस ऑफर को अवेल करने का। Drishti IAS आपके लिए 50% तक की छूट लाया है ऑनलाइन कोर्सेज के लिए, पेनड्राइव कोर्सेज के लिए और टेस्ट सीरीज के लिए। तो चलिए हमसे जुड़िए और अपनी प्रिपरेशन को और आसान बनाइए। तो लेट्स सी कि एक बार आगे बढ़ने से पहले हम लोग आउटलाइन देख लेते हैं। इसमें हम लोग आर्टिकल में बात करेंगे प्रधानमंत्री की जो स्पीच है उसके बारे में। उसमें से हम कुछ कीवर्ड्स जो है उनको डिस्कस करेंगे एंड then हम देखेंगे कि कैसे प्रधानमंत्री ने बोला है कि ये वर्तमान जो है आज का प्रेजेंट है उसको हम लोग as a launch pad use कर सकते हैं हमारे फ्यूचर के लिए। मतलब कि हम वर्तमान की फाउंडेशन पे, हमारे वर्तमान की नींव पे जो है फ्यूचर का स्ट्रक्चर खड़ा कर सकते हैं। ठीक है, फिर उसके लिए उन्होंने बताया कि तीन इंपेरेटिव क्या है, क्या तीन चीजें हैं जो बहुत ज्यादा जरूरी है और उसे गवर्नमेंट के मोटो में शामिल किया गया है। एंड then तीन एडवांटेज क्या है हमारे पास, प्रधानमंत्री ने इन तीन एडवांटेज को जो है बोला है triveni. एक जैसा आप जानते हैं triveni मतलब तीन चीजों का संगम। तो बेसिकली प्रधानमंत्री ने इन तीन एडवांटेज को जो है कहा है triveni, जिनका हम यूज कर सकते हैं हमारे इस पर्टिकुलर गोल को फाइंड करने के लिए। Then there are three obstacles. Obstacles मतलब अड़चने। प्रधानमंत्री ने तीन अड़चने भी बताई है कि हमारे इस गोल को अचीव करने के लिए तीन अड़चने क्या क्या है, उनको भी डिस्कस करेंगे। फिर इन अड़चनों का सॉल्यूशन कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी में है कि जब हम कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल बने और हम उन चीज़ों का सॉल्यूशन फाइंड करने की कोशिश करेंगे तो उसके लिए भी उन्होंने कुछ रास्ते बताए हैं, हम उनको भी डिस्कस करेंगे। एंड then हम लोग एक और चीज़ डिस्कस करेंगे कि vishwamitra से vishwamangal की ओर भारत कैसे प्रोग्रेस कर रहा है। ठीक है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। तो कुछ की वर्ड्स जो है प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में यूज किए हैं। जैसा कि प्रधानमंत्री ने कहा कि हमारी हजारों सालों की जो ये आ, गुलामी है उससे हम अब बाहर आकर के जो है amrit kal में प्रवेश कर चुके हैं। amrit kal का मतलब जो हमारी अब हम लगभग सौ पिचहत्तर वर्ष पूरे कर चुके हैं और हम सौ वर्ष पूरे करने को है। दो हज़ार सैंतालीस में हम लोग जो है आज़ादी के सौ वर्ष पूरे कर देंगे। तो इस पर्टिकुलर दौर में हमारे गोल्स क्या होने चाहिए उसके बारे में बात की है, ठीक है। हम इस amrit kal को कैसे और स्वर्णिम बना सकते हैं, ठीक है। इसके लिए हमें क्या है ना कि lay foundation for the next thousand years of national duty. जब हम जो भी चीज आज करेंगे वो हमारे आने वाले हजारों सालों के लिए एक फाउंडेशन बनाएगी, एक नींव बनाएगी। तो आज के हमारे डिसीजंस जो है वो आने वाले हजारों साल तक जो है उस हमारे नेशन के प्रॉस्पेरिटी और स्टेटस को जो है इम्पेक्ट करेंगे, ठीक है। फिर हमारा गोल क्या होना चाहिए? हमारा गोल है कि हम दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित देश बने, एक डेवलप्ड कंट्री बने, ठीक है। तो उसमें जैसा कि मैंने आपको बताया, इसके लिए तीन इंपेरेटिव बताए हैं, तीन आ, जो चैलेंजेस हैं वो बताए हैं प्रधानमंत्री ने, ठीक है। इंडियाज सामर्थ्य in post Covid world order, हमें हमारे इस सामर्थ्य को, इस कैपेसिटी को जो है पूरी तरह से यूटिलाइज करना होगा इस पर्टिकुलर गोल तक पहुंचने के लिए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। Present as a launch pad for the future. जैसा कि जब हम एक सैटेलाइट को लॉन्च करते हैं, एक पर्टिकुलर लॉन्च पैड से उसको लॉन्च किया जाता है, वैसे ही उस लॉन्च पैड जो है उसको वर्तमान के साथ कंपेयर किया है। हम उस वर्तमान के लॉन्च पैड पे हमारा फ्यूचर का सैटेलाइट छोड़ सकते हैं। मतलब हमें इस वर्तमान की नींव पे जो है ये फ्यूचर का स्ट्रक्चर बनाना है, ठीक है। There are three imperatives, triveni of advantage and three obstacles. इनको हम धीरे धीरे एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो थ्री इंपेरेटिव्स, क्या तीन चीजें हैं ऐसी जो हमारे लिए जरूरी है, ठीक है, और वो गवर्नमेंट के मोटो का पार्ट है। प्रधानमंत्री ने कहा कि इन तीन चीजों के लिए एक स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट होना जरूरी है, ठीक है। तो स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट ही जो है वो रिफॉर्म कर पाएगी, परफॉर्म कर पाएगी और सिस्टम को ट्रांसफॉर्म कर पाएगी। रिफॉर्म का मतलब है जो भी चेंजेस हमें चाहिए हमारे सिस्टम में, बी इट गवर्नेंस से रिलेटेड, बी इट इकोनॉमी से रिलेटेड, या आप कह सकते हैं इकोनॉमी या फिर इंडस्ट्री से रिलेटेड, ठीक है, सोसाइटी या एनवायरनमेंट से रिलेटेड, इन सब के लिए जो भी रिफॉर्म्स की जरूरत है वो एक स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट कर सकती है, ठीक है। और उसके बाद हम इन रिफॉर्म के बेसिस पे एफिशिएंटली परफॉर्म कर पाएंगे। एफिशिएंटली परफॉर्म करने का मतलब कि आप अपना वर्क जो है, अपना काम जो है वो पूरी ईमानदारी के साथ करेंगे, ठीक है, और उसका अच्छा एक आउटकम निकलेगा और उस आउटकम के साथ जो है हम अपने सिस्टम को, अपने देश को ट्रांसफॉर्म कर पाएंगे और हमारे गोल्स को हम अचीव कर पाएंगे, ठीक है। इसके बाद प्रधानमंत्री ने बोला कि हमारे पास एक triveni है, हमारे पास कुछ एडवांटेज है, कुछ अभी ऐसे दौर में हम लोग चल रहे हैं कि हमारे पास कुछ ऐसी चीजें हैं जिनका हम फायदा उठा सकते हैं। तो वो triveni जो है वो है डेमोग्राफी, डेमोक्रेसी और डाइवर्सिटी। ये थ्री डीज जो है वो प्रधानमंत्री ने कहा है हमारे लिए काफी फायदेमंद है। डेमोग्राफी कैसे? जैसा कि आप जानते हो कि भारत अब एक यंग नेशन है, मतलब कि हमारी आधी से ज्यादा जो जनसंख्या है वो यंग है, तो हम उनको स्किल कर सकते हैं, हम अपने युवाओं को जो है स्किल्स प्रोवाइड कर सकते हैं और उनको कैपिटलाइज कर सकते हैं, ठीक है, जिससे वो इकोनॉमी में और अपनी ग्रोथ में जो है अपना कंट्रीब्यूशन दे पाएंगे, ठीक है। फिर डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी का मतलब होता है आइडियाज। यहाँ पे हर तरीके के आइडियाज हमारे सामने आएंगे, तो उनमें से जब आइडियाज के साथ डिस्कशन होगा, डिबेट होगी, तो बेटर और प्रिसाइज आइडियाज सामने, सामने आएंगे और हम उन पे काम कर सकते हैं। फिर डाइवर्सिटी, भारत से ज्यादा डाइवर्स कोई कंट्री नहीं हो सकती, और जब हमारे पास इतनी डाइवर्सिटीज हैं तो हमारे पास अपॉर्चुनिटीज भी उतनी ही ज्यादा है। अगर हम एक सिंपल एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि इकोनॉमिक सेक्टर में टूरिज्म का एग्जांपल लेते हैं। हमारी कंट्री इतनी डाइवर्स है कि अगर हम कल्चर की बात करें, फूड की बात करें, ज्योग्राफिकल लोकेशन की बात करें, ठीक है, हिस्टोरिकली रिलीजियस प्लेसेस की बात करें, इन सब चीजों के बेसिस पे जो है टूरिज्म को बूस्ट करवाया जा सकता है। तो इस डाइवर्सिटी को हम लोग कैपिटलाइज कर सकते हैं हमारे इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए। तो ये हमारे लिए एक triveni है जो हमारे लिए काफी ज्यादा एडवांटेजेस है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। थ्री ऑब्स्टेकल्स, ये तीन सिन बताए हैं, पाप है। वो पाप क्या है? एक तो करप्शन, भ्रष्टाचार। भारत भ्रष्टाचार से जूझ रहा है, ये बात तो फैक्ट है, और हमें चाहिए कि हम इसको जल्दी से जल्दी खत्म करें, ठीक है। उसके बाद नेपोटिज्म, परिवारवाद, मतलब कि एक राजा का बेटा राजा बनेगा, पॉलिटिशियन का बेटा पॉलिटिक्स में जाएगा, बिजनेसमैन का बेटा बिजनेस में जाएगा, ठीक है। तो ये जो अवधारणा है, हमें इसको जो है खत्म करना होगा। जो इंसान योग्य होगा वो उस फील्ड में जाएगा, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। फिर अपीजमेंट, अपीजमेंट का मतलब यह है कि हम किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी को खुश करने के लिए जो है कुछ पर्टिकुलर फेवर्स दे दें या बेनिफिट्स दे दें। तो प्रधानमंत्री ने बोला कि ये भी जो है हमारे लिए एक चैलेंज है, हमको इसको खत्म करना है, ठीक है, और जो योग्य होगा हम उसको जो है आ, आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। मतलब मेरिट बेस्ड सिस्टम होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं कि प्रधानमंत्री इनके सॉल्यूशन क्या बताएं। इनका सॉल्यूशन उन्होंने बताया कि हमारी एक कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी है। कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी की जब हम बात करें तो इसमें गवर्नमेंट भी शामिल है और गवर्नमेंट के साथ साथ सिटीजन्स, सिविल सोसाइटी वगैरह भी शामिल है। हम दोनों की कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी है। वो कैसे है कि हमें प्रोबिटी, अपने अंदर प्रोबिटी या यहाँ हिंदी वर्ड है इसके लिए सुचिता, आप एथिक्स में ये वर्ड्स पढ़ चुके होंगे। अगर आप अपने अंदर इंटेग्रिटी, मोरल्स इनकलकेट करते हैं, इनको बढ़ाते हैं, तो आप ऑब्वियसली करप्शन के अपने आप अगेंस्ट हो जाएंगे। इससे जो है करप्शन की प्रॉब्लम सॉल्व होगी।
फिर पारदर्शिता, जब हम परिवारवाद की बात करते हैं, अपॉइंटमेंट्स में अगर हम देखते हैं कि किसी जज का बेटा जज बन रहा है या कोई भतीजा जज बन रहा है या फिर कोई पॉलिटिशियन है जो वो आ, अपने परिवार में ही एक चीज को रख रहा है, तो वहां पे ट्रांसपेरेंसी लानी चाहिए, चाहे वो जुडिशरी हो या पार्टी लाइंस पे हो, पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर हो। तो जब एक बार ट्रांसपेरेंसी आ जाएगी तो ऐसा नेपोटिज्म जैसी चीज अपने आप धीरे धीरे कम हो जाएगी। दूसरा, ट्रांसपेरेंसी आपके गवर्नेंस के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है। जब हम सिविल गवर्नेंस की या सिटीजन की गवर्नेंस की बात करते हैं, उसमें भी ट्रांसपेरेंसी होना बहुत जरूर जरूरी है। फिर निष्पक्षता और ऑब्जेक्टिविटी, जो भी हमारी पॉलिसीज होनी चाहिए वो निष्पक्ष पॉलिसीज होनी चाहिए। या तो आप किसी को फेवर दें ही ना, और या फिर दें तो सबको दें, ठीक है। और वो ऑब्जेक्टिव होने चाहिए, किसी तरीके का कोई पक्षपात नहीं होना चाहिए। इससे जो है आपका अपीजमेंट वाला इश्यू सॉल्व होगा, ठीक है। तो ये कुछ जो है तीन इंपेरेटिव बताए हैं जो हमारे लिए एक सॉल्यूशन का काम करेंगे। इसके बाद बात करते हैं vishwamitra की। भारत की हमेशा से एक फिलोसफी रही है वसुधैव कुटुंबकम की। हम पूरे विश्व को जो है एक परिवार की तरह देखते हैं, मतलब कि हम हर एस्पेक्ट में इंक्लूसिव रहना चाहते हैं, सबको साथ लेकर के आगे बढ़ना चाहते हैं, ठीक है। तो अभी अगर हम अपने इंटरनेशनल एस्पेक्ट की बात करें या इंटरनेशनल पॉलिसीज की बात करें तो vishwamitra भारत सबके साथ अच्छे संबंध बनाए रखने में विश्वास करता है, ठीक है। जैसे कि आपने देखा होगा जब हम बात करते हैं रिन्यूएबल एनर्जी की, ठीक है, तो भारत ने एक इंटरनेशनल सोलर अलायंस बनाया। उसका थीम ये था one sun one world one grid. एक सूरज है, एक जो संसार है और उसके अंदर एक ही ग्रिड होनी चाहिए। मतलब आप एनर्जी सिक्योरिटी के लिए एक साथ मिलकर काम कीजिए, ठीक है। उसके बाद जब हम कोविड नाइनटीन की बात करते हैं तो उसमें भी भारत ने एक मोटो दिया था, वन अर्थ वन हेल्थ, मतलब सबको इंक्लूसिव लेकर के जो है हमें अपने हेल्थ के बारे में सोचना होगा। फिर जी ट्वेंटी की जब बात करते हैं तो उसका भी थीम है one world one family one future. तो ओवरऑल हमारी जो मानसिकता है, हमारी जो फिलोसफी है वो इंक्लूसिव है, ठीक है। इससे फायदा क्या होगा, इस vishwamitra फिलोसॉफी के साथ हम लोग बात कर रहे हैं vishwamangal की, मतलब ग्लोबल वेलफेयर की, कि इंक्लूसिव अप्रोच के साथ हम लोग ग्लोबल वेलफेयर, सबके वेलफेयर के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये कुछ टर्म्स हैं जो प्रधानमंत्री ने यूज किए अपने भाषण में। इसके अलावा जो है नेशन फर्स्ट ये मेंशन किया गया है उसमें, जो कि हमेशा होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद इकोनॉमी में जब हम इकोनॉमी की बात करते हैं तो प्रधानमंत्री ने बोला कि दो हज़ार सैंतालीस तक भारत एक विकसित देश होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद बोला कि हम लोग थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन रहे हैं जल्दी ही। उसके बाद डेमोग्राफिक डिविडेंड की बात करते हैं।
ठीक है, उसके साथ प्रधानमंत्री ने बॉर्डर सिक्योरिटी का भी मेंशन किया गया है। बॉर्डर सिक्योरिटी में इन्होंने जो है हमारे सोल्जर्स को धन्यवाद दिया है। ठीक है, उसके बाद विलेज, ये वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम का भी मेंशन किया गया है। वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम में बेसिकली जो है हम लोग हमारे इंटरनेशनल बॉर्डर्स पे जो विलेजेस हैं उनको कैसे कैपेसिटी बिल्डिंग करना है उनका, उसके बारे में बात की है। ठीक है, फिर क्लाइमेट चेंज के बारे में बात की है कि जो ये एक्स्ट्रा एक्सट्रीम इवेंट्स हो रहे हैं जिसकी वजह से जैसे फ्लड वगैरह है, दिल्ली में फ्लड आ गया, हिमाचल में जो है कैजुअलिटीज हुई है काफ़ी, तो उनके बारे में बात की गई है। वुमन लेड डेवलपमेंट की बात की है। प्रधानमंत्री ने बोला कि कैसे science, technology, engineering, mathematics field में जो है वुमन अब आगे आ रही हैं। ठीक है, तो हमें इसका एडवांटेज उठाना चाहिए। और उन्होंने बात की है कि वो दो करोड़ लखपति दीदी बनाना चाहते हैं, मतलब दो करोड़ महिलाओं को लखपति बनाते हुए देखना चाहते हैं जो कि विलेज एरिया में सेल्फ हेल्प ग्रुप के आ, साथ काम कर रही हैं। ठीक है, तो वो जो है इसमें वुमेन एम्पावरमेंट की भी बात कर रहे हैं। उसके बाद peaceful solution for Manipur issue, उन्होंने इसमें मणिपुर इशू पे भी एक रेफरेंस रेफरेंस दिया है कि भाई इसका एक ही सॉल्यूशन है, वो है कि पीसफुल इसको रिजोल्व किया जाए और जो सरकार है वो इस बारे में काम कर रही है। ठीक है, उसके बाद विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना का भी मेंशन किया गया है। ये जो है पर्टिकुलर योजना वो आपके ट्रेडिशनल स्किल्स हैं उनको इम्पार्ट करने की बात कर रही है। ठीक है, ये बजट में भी इस योजना का मेंशन किया गया था, इसलिए ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। ठीक है, तो ये सारी जो है चीजें मोटा मोटी तौर पे प्रधानमंत्री ने अपनी स्पीच में यूज की है। ठीक है, तो आप इन सबको जो है अपने मेंस आंसर वगैरह में यूज कर सकते हैं। ये टर्मिनोलॉजीज आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होगी। चलिए आज के एडिटोरियल में इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए have a good day, thank you.